हेलो दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हो आप सब। आपका भाई हाजिर है नई अपॉर्चुनिटी के साथ। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है कि आज की जो अपॉर्चुनिटी आ रखी है वो आ रखी है isro की तरफ से, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से। यहाँ पे इंजीनियर ट्रेनी का वैकेंसी आपको देखने को मिलेगा। तो कौन कौन अप्लाई कर सकता है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहने वाला है, कैसे अपने को अप्लाई करना है, सारे प्रोसेस को मैं वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप किए। यूट्यूब पे सबसे पहले अपडेट दे रहा हूँ मेरे भाई, इसी बात पे वीडियो को लाइक कर देना। लाइक का टारगेट रहेगा आपका पाँच सौ प्लस का। अपने दोस्तों के अंदर वीडियो को दबा के शेयर कर देना है बिना कंजूसी के। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगा, कौन कौन अप्लाई कर सकता है, इन सारी चीज़ों के बारे में। तो यहाँ पे आपकी जो पोजीशन देखने को मिलेगा, ट्रेनिंग इंजीनियर का पोजीशन आपको देखने को मिलेगा। ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप इंडिया में किसी स्टेट से बिलोंग करते हैं, किसी भी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं, आप बिल्कुल एलिजिबल रहेंगे। फ्रेशर कैंडिडेट के लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। किसी भी टाइप का कोई भी एक्सपीरियंस यहाँ पे रिक्वायर्ड नहीं है। डायरेक्टली आपका वॉक इन इंटरव्यू के बेस पे यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। टोटल नंबर अगर सीट की बात करें तो यहाँ पे दो सौ तिहत्तर टोटल नंबर ऑफ सीट आपको देखने को मिलने वाला है। ध्यान रखिएगा एक चीज़ का कि कमेंट बॉक्स के अंदर आप अपनी ब्रांच को जरूर से कमेंट करके बता देना कि आपने किस ब्रांच में डिप्लोमा किया है, बी बीटेक किया है, आपने किस ट्रेड के अंदर I T I किया है, ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो आपको उसी से रिलेटेड देखने को मिले और इनडायरेक्टली आपको वहां पर फायदा होने वाला है। और डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको कुछ लिंक्स प्रोवाइड करवा रखे हैं, टेलीग्राम चैनल का, व्हाट्सएप ग्रुप का, लिंक्डइन का, इंस्टाग्राम का और फेसबुक ग्रुप का। डायरेक्टली आप इन सारे ग्रुप्स को ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे मैं उन जॉब्स का अपडेट देता रहता हूँ जो कि अक्सर मैं यूट्यूब पे पोस्ट नहीं कर पाता और यूट्यूब पे सारी जॉब्स का अपडेट देना पॉसिबल नहीं है। तो आप इन सारे प्लेटफॉर्म को ज्वाइन कर सकते हैं और डायरेक्टली आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। आपका कोई डाउट है, कोई भी क्वेरी है, आप डायरेक्टली मेरे को मैसेज कर सकते हैं। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में जो घंटी वाला आइकन है उसको दबा दे, ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। और आपका भाई इस चैनल पे इंजीनियरिंग जॉब अपडेट लाता रहता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे मैंने डायरेक्टली नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लिया है। इस नोटिफिकेशन का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा, एज वेल एज मैंने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दिया है, तो आप वहां पे भी चेकआउट कर सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में पिन कर रखा है, डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो चेकआउट कर लीजिएगा। तो यहाँ पे जो आपको अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेगी वो देखने को मिलेगी विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर की तरफ से, जो कि isro के अंदर ये वर्क करता है, isro के साथ ये काम करता है। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं एडवर्टाइजमेंट नंबर यहाँ पे दिया गया है और जो यहाँ पे नोटिफिकेशन आउट किया गया वो सात अक्टूबर को ये आउट किया गया है। तो ऐसे लेटेस्ट जॉब अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ आपके सामने नोटिफिकेशन आ जाए और आप डायरेक्टली अप्लाई कर पाओ। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं जो यहाँ पे प्रोग्राम रहेगा वो आपका अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम आपको देखने को मिलेगा।
जिसके अंदर बी बी टेक वाला अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आपने डिप्लोमा के बाद बी बी टेक किया है, लेटरल एंट्री है, तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल रहने वाले, ठीक है। और बहुत सारे बच्चों को प्रॉब्लम आती है कि अप्रेंटिसशिप क्या होता है। अप्रेंटिसशिप एक साल का आपका प्रोग्राम रहेगा जिसके अंदर आपको ट्रेनिंग दी जाएगी कि इंडस्ट्री के अंदर कैसे काम करना है और बहुत बड़े ऑर्गेनाइजेशन के साथ आप यहाँ पे एक साल तक वर्क करेंगे। साथ ही साथ आपको यहाँ पे स्टाइपेंड भी देखने को मिलेगा, पर मंथ आपका स्टाइपेंड अच्छा खासा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। और इंटर्नशिप क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ। इंटर्नशिप आप कभी भी कर सकते हैं, लाइक आपका बी बी टेक डिप्लोमा चल रहा है तभी कर सकते हैं, और आपका खत्म हो गया, लाइक अगर आपने B B tech diploma I T I खत्म कर लिया उसके बाद भी कर सकते हैं। लेकिन अप्रेंटिसशिप आप पास आउट हैं तभी इसको कर सकते हैं। लाइक यहाँ पे अगर आप पास आउट हो चुके हैं तो ही आप इसको कर सकते हैं। यहाँ पे बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर आपने बी बी टेक किया है अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे, और अगर आपने होटल मैनेजमेंट का कोर्स कर रखा है अप्लाई कर सकते हैं, बी कॉम कर रखा है तो भी यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। जैसा कि यहाँ पे मेंशन किया गया है कि जो निकाला गया साउथ रीजन के लिए निकाला गया, लेकिन यहाँ पे ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे इनको प्रायोरिटी दी जाएगी, केरला, तमिलनाडु, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और पांडुचेरी स्टेट को प्रायोरिटी दी जाएगी, लेकिन ऑल इंडिया के कैंडिडेट बिल्कुल यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्रांचेस की अगर हम बात करें, यहाँ पे नंबर ऑफ सीट की बात करें तो उन्होंने एक चार्ट मेंशन किया है, सीरियल नंबर दे रखा है, डिसिप्लिन दे रखा है, नंबर ऑफ आपका पोजीशन दे रखा है, और यहाँ पे एसेंशियल क्वालिफिकेशन यहाँ पे दिया गया है। तो सबसे पहले अगर आपकी ब्रांच एरोनॉटिकल है, एरोस्पेस में अगर आपने इंजीनियरिंग कर रखा है आप अप्लाई कर सकते हैं, पंद्रह सीट आपको देखने को मिलेगी। केमिकल वालों के लिए यहाँ पे दस सीट देखने को मिलेगी। सिविल इंजीनियरिंग में कर रखा है बारह सीट देखने को मिलेगी। कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में कर रखा है तो बीस सीट देखने को मिलेगी। अगर आपने इलेक्ट्रिकल में कर रखा है तो बारह सीट रहेगी। इलेक्ट्रॉनिक में कर रखा है फोर्टी थ्री सीट रहेगी। मैकेनिकल में कर रखा है फोर्टी फाइव सीट रहेगी। मेटलर्जी में कर रखा है तो छः सीट रहेगी। प्रोडक्शन वालों के लिए चार सीट आपको देखने को मिलने वाली है। और अगर आपने फायर एंड सेफ्टी में इंजीनियरिंग कर रखा है तो दो सीट आपको देखने को मिलेगी। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे साफ साफ मेंशन किया गया है, अगर आपके पास फोर ईयर का डिग्री है या फिर अगर आपके पास थ्री ईयर ड्यूरेशन का डिग्री है, लाइक अगर आपने डिप्लोमा किया है उसके बाद आपने बी बी टेक किया है तो भी आप एलिजिबल रहेंगे, बट आपके यहाँ पे सिक्सटी फाइव परसेंट होने जरूरी है या फिर six point eight four C G P P आपका यहाँ पे होना जरूरी है, कम से कम इतना यहाँ पे रिक्वायर्ड है, इससे कम है तो आप एलिजिबल नहीं रहेंगे, यहाँ पे साफ साफ मेंशन किया गया है। अब बात कर लेते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। लाइक यहाँ पे अगर आपने होटल मैनेजमेंट का कोर्स कर रखा है, कैटरिंग टेक्नोलॉजी में जाना चाहते हैं तो चार आपका यहाँ पे चार सीट देखने को मिलेगी। और अगर आपने फर्स्ट क्लास इसका डिग्री कर रखा है होटल मैनेजमेंट में, कैटरिंग टेक्नोलॉजी के अंदर सिक्सटी परसेंट होने चाहिए, आप एलिजिबल रहेंगे। बीकॉम कर रखा है फाइनेंस एंड टैक्सेशन के अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं, सिक्सटी परसेंट आपका होना चाहिए, कॉमर्स में डिग्री चाहिए। बीकॉम अगर आपने कंप्यूटर एप्लीकेशन में कर रखा है तो आपका सिक्सटी परसेंट होना चाहिए या फिर six point three two C G P आपका यहाँ पे जरूरी है।
अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। जैसा कि यहाँ पे मेंशन किया गया है कि यहाँ पे अगर आप दो हज़ार बीस के बाद पास आउट हैं तो ही आप अप्लाई कर पाएंगे। लाइक दो हज़ार बीस वाले एलिजिबल है बिल्कुल, दो हज़ार इक्कीस वाले एलिजिबल है बिल्कुल, और दो हज़ार बाईस वाले एलिजिबल है बिल्कुल। लेकिन अगर आप दो हज़ार बीस से पहले पास आउट है आप अप्लाई नहीं कर सकते। लाइक यहाँ पे अगर आप का ईयर दो हज़ार उन्नीस है आप एलिजिबल नहीं रहेंगे, अठारह वाले भी एलिजिबल नहीं रहेंगे, सत्रह वाले भी एलिजिबल नहीं रहेंगे। ये तीन साल वाले अप्लाई कर सकते हैं, बीस वाले, इक्कीस वाले और बाईस वाले। यहाँ पे साफ साफ मेंशन किया गया है। अब बात करते हैं यहाँ पे आपको स्टाइपेंड कितना देखने को मिलेगा। स्टाइपेंड आपका रहेगा नौ हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से आपको स्टाइपेंड देखने को मिलने वाला है, जैसा कि यहाँ पे मेंशन किया गया है। डायरेक्टली आपका वॉक इन इंटरव्यू के बेसिस पे ही यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। जैसे कि आप देख सकते हैं जो आपका वॉक इन इंटरव्यू रहेगा वो पंद्रह अक्टूबर को आपका वॉक इन इंटरव्यू रहेगा। सुबह साढ़े नौ बजे से लेकर शाम को पाँच बजे तक आपका वॉक इन इंटरव्यू चलेगा। इसी बीच आपको जाना है। वेन्यू आप देख सकते हैं, वेन्यू यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है। अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। तो यहाँ पे मेंशन किया गया कि इंडिया के नागरिक होने चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे एज क्राइटेरिया की अगर हम बात करें तो यहाँ पे तीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस के अकॉर्डिंग आपका तीस साल होना चाहिए फॉर ए जनरल कैटेगरी। अगर आप यहाँ पे ओ बी सी कैटेगरी है तो तैंतीस ईयर दिया गया है, और अगर आप S C S T candidate है तो पैंतीस ईयर आपको दिया गया है, और अगर आप पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट है तो आपको दस साल का एज रिलैक्सेशन देखने को मिलेगा, मतलब कि पैंतालीस ईयर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जो कि यहाँ पे मेंशन किया गया है। अब बात करते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। तो यहाँ पे जो थर्ड पॉइंट में मेंशन किया गया है कि अगर आप दो हज़ार बीस या बीस के बाद पास आउट है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। लाइक दो हज़ार बीस में पास आउट है, इक्कीस में पास आउट है या बाईस में पास आउट हो चुके हैं, आप एलिजिबल रहेंगे। ये तीन ही बैच आपको एलिजिबल देखने को मिलेंगे। अगर आप दो हज़ार उन्नीस में पास आउट हैं आप अप्लाई नहीं कर सकते, उन्नीस से पहले पास आउट हैं आप अप्लाई नहीं कर सकते। फोर्थ पॉइंट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे साफ साफ मेंशन किया गया है कि अगर आप south region like Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, Andhra Pradesh, Telangana, Pondicherry से बिलोंग करते हैं तो आपको यहाँ पे प्रायोरिटी दी जाएगी, लेकिन ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, बिल्कुल आप एलिजिबल रहेंगे। बात कर लेते हैं फिफ्थ पॉइंट के बारे में। तो यहाँ पे मेंशन किया गया कि अगर आपने पहले कभी अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम कर रखा है, ट्रेनिंग कर रखी है, आप बिल्कुल अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि एक बार आप अप्रेंटिसशिप कर सकते हैं, ठीक है, अपने ग्रेजुएशन के अंदर, I T I के अंदर और डिप्लोमा के अंदर एक ही बार अप्रेंटिसशिप कर सकते हैं। पहले कभी आपने अप्रेंटिसशिप की है आप अप्लाई नहीं कर सकते। सिक्स्थ पॉइंट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे मेंशन कर रखा है कि अगर आपने कॉरस्पॉन्डेंस से या डिस्टेंस से लर्निंग कर रखा है, लाइक शॉर्ट टर्म या कोई सर्टिफिकेट है, आप अप्लाई नहीं कर सकते। रेगुलर कोर्स है तो ही आप यहाँ पे एलिजिबल रहने वाले हैं, यहाँ पे मेंशन किया गया है। यहाँ पे एक चीज़ और मेंशन की गई है कि यहाँ पे आपका नेट्स पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन होना बहुत ज़रूरी है, उसी के बेस पे आपके यहाँ पे सिलेक्शन देखने को मिलेगा, डायरेक्टली आपकी आपका यहाँ पे इंटरव्यू देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं यहाँ पे अप्लाई कैसे करना है। डायरेक्टली आपका यहाँ पे इंटरव्यू होने वाला है, ऑनलाइन अप्लाई नहीं होगा, मैं आपको पहले ही कह रहा हूँ। आपका इंटरव्यू होगा जो कि आपका पंद्रह अक्टूबर को जो वेन्यू बताया है उस वेन्यू पे आपको पहुंच जाना है, उसी पे आपका इंटरव्यू होगा, उसी के बेस पे आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। यहाँ पे अगर आपने अदर डिग्री कर रखा है या बीकॉम कर रखा है तो M H R D nets portal पे आपको जाके आपको रजिस्ट्रेशन करना है, वो आपको सर्टिफिकेट लेके जाना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन नंबर आपको लेके जाना पड़ेगा जब आपका इंटरव्यू होने वाला है। अगर आप S C S T candidate है या फिर ओ बी सी कैंडिडेट है या ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट है तो वो सर्टिफिकेट भी आपको यहाँ पे लेके जाना पड़ेगा, यहाँ पे साफ साफ मेंशन किया गया है। अब बात करते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में, लाइक आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा। देखिए जो सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है वो आपका ओनली फॉर इंटरव्यू के बेस पे ही आपको सिलेक्शन देखने को मिलेगा। इंटरव्यू अगर आपका अच्छा होगा उसी के बेस पे आपको सिलेक्शन देखने को मिलेगा। इससे रिलेटेड अगर आपको कोई डाउट है, कोई भी क्वेरी है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लेना, आपका भाई आपका इंस्टेंट रिप्लाई कर देगा। या फिर मेरे को टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, लिंक्डइन पे मैसेज कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, फेसबुक पे मैसेज कर सकते हैं। सारे लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दिया, डायरेक्टली आप उस पर क्लिक करके हमको मैसेज कर सकते हैं। आपको जो भी डाउट है, जो भी क्वेरी है, आप पूछ सकते हैं। तो मेरे भाई आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड है, एंड कमेंट करके जरूर बताना कि आपकी ब्रांच कौन सी है, आपका ट्रेड कौन सा है, ताकि आने वाले नेक्स्ट वीडियो आपको उसी से रिलेवेंट देखने को मिले। ऑल the very best, जय हिंद।